दरना और उसके holder को या उसके पहनने वाले को उस DNA में चेंज करना तो एक प्रस्ण यह उट्टा है कि क्या यह as guardian DNA इसको भी absorb कर सकती है और इससे भी बड़ा सवार यह उट्टा है कि क्या यह थौर्ड के इसे अपने डिल या फिर अपने तागों के बीच वाले जगह पर मत लेना क्योंकि ऐसा चीजी नहीं लेने लायक तो यह थ्योरी यह है कि हां वह बिल्कुल थौर्ड में अपने आपको कनवर्ट कर सकता है और हां वह वर्दी भी होगा इसका एक सिंपल सांसर है क्योंकि हमरे एंड्रॉइट्स याने कि विजन चच्चा ने मियॉनिर को उठाया है तो इससे यह पर चलता है कि अगर एक रोबोट उसको किसी तरीके से उठाता है तो वह उसके लिए वर्दी भी है तो यही बात बाकि सारे मशीन के साथ भी लागू होती होगी या फिर वह इंफिनिटी स्टोन पहिंट के बैठा तो होटी होगी लिकिन बेंटन उनिवर्स में ओम्नितिक्स भी एक बहुत ही जादा पावर्फुल वैपन है जो कि बैंड नहीं क्रियेट किया मतलब बनाय थैजमत ने अच्छे काम के लिए था लेकिन बैंड ने उसको वैपन का डर्जाद दिला दिया वह बहुत ही ज्यादा पावर्फुल वैपन अब इससे भी ज्यादा बढ़िया बात यह उटती है कि अगर वो चेंज हो जाता है और वर्दी भी होता है तो उसकी पावर वल्क से उपर शुक्तित अपने कुछ और दूसरे इलियन दोर के सार्न मर्ज कर सकते हैं या फिर पोर्ट अल्टारिया जैसे वेपन के यूज़ करके भी उस पैसल फॉर्म की पावस कोई बराया जा सकता है और क्या पाता थौर के इस फॉर्म का बैंड के पास अल्टिमेट फॉर्म भी हो जिसके जरीए वो और भी जारा पॉर्फुल हो जाता हो अब मुझे तो इस बार में अब कमेंट में जो लिखोगे या तो फैक्ट्स होंगे या फिट्योरी होंगे तो जाओ अपने दिमांग के धक्कन खोलो लिखते जाओ और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और प्लीज वीडियो को लाइक कर देना अगर अच्छा लगार तो एं सब्सक्राइब और पड़ा गौस्मिक अर्मी तो बंस्पारेब कोस्मिक सुपरहो